Hello everyone, welcome to my vlog Mog Tattoos Goa. I hope आप सब लोग ठीक होंगे और आज का vlog बहुत ही स्पेशल होने वाला था। I can say मेरी स्वीटेस्ट क्लाइंट, मेरे subscriber भी जो delhi से आए थे Tattoo बनवाने मेरे पास, उन्होंने मेरा vlog देखा था और कमेंट करके नंबर मांगा और मेरी प्रोफाइल देख के उन्हें काम बहुत पसंद आया। तो सुनो, उन्होंने अपॉइंटमेंट पहले ही फिक्स कर ली थी और डिज़ाइन भी सब कुछ उन्होंने पहले ही बता दिया था क्या चाहिए। सो वो एक बजे आने वाले थे बट उन्हें लेट हो गया, उनके फ्रेंड के पैर में चोट लग गई थी। So they went to hospital और फिर थोड़ा लेट आ गए थे। तो ये डिज़ाइन जो mandala था इनका बहुत टफ था, थोड़ा डिफ़िकल्ट, इसे स्टेंसिल बनाने में बहुत टाइम गया। फिर भी मैंने सब कुछ रेडी कर लिया था, सेटअप भी हो गया था फटाफट। और ये देखो मैंने एलॉक्स जेली लगाकर स्टेंसिल लगा दी थी। एक्चुअली इसमें डिटेलिंग काफ़ी है, बहुत छोटा काम था। और ये साइज़ हमने फोर बाय फोर लिया था। जब भी कोई राउंड Tattoo होता है तो उसमें इंच और विथ ऐसा फोर बाय फोर या फाइव बाय फाइव ऐसा ही लेते हैं। सो ग्रिप टेप लगा रही थी मैं उसके बाद, और हम लोग काफ़ी सारी बातें भी कर रहे थे क्योंकि आ, मुझे अच्छा लगा, मुझे बहुत ब्लेस्ड फील हुआ कि आ, मेरे vlog देख के, हालांकि ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते बट स्टिल उन्होंने मेरा vlog देखा और वो इतने दूर आई, उन्होंने ट्रस्ट किया मुझ पर। सो ऑब्वियसली मुझे बेस्ट काम करना था। तो उनका Tattoo बनाना मैंने स्टार्ट कर दिया था, आप देख सकते हो। और काफ़ी बातें भी कर रहे थे, उनके सारे फ्रेंड्स आए थे, सब लोग ग्रुप में आए थे, फ्रेंड्स लोग घूमने के लिए। और Tattoo तो उन्होंने पहले से ही फिक्स कर रखा था। आ, काम तो हो रहा था धीरे धीरे, थोड़ा उन्हें हल्का पेन भी हो रहा था क्योंकि काफ़ी डिटेलिंग थी, बहुत बारीक बारीक उसमें था, बहुत सारी चीज़ें थी। आप मेरे ब्लॉग में आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके देख सकते हो रील में, और फ़ोटो भी अपलोड करूँगी मैं। और उसके बाद पावर कट हो गया था। सो मेरे पास हेड टॉर्च तो है ही, आपको मैंने बताया था लास्ट टाइम। सो मैंने वो हेड पे लगा कर मैं बना रही थी, मुझे दिख रहा था अच्छे से, बट कोई नहीं, बनाना तो था क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं कर सकते थे, ऑलरेडी लेट हो गया था। तो I think मुझे इसे चार घंटे लगे थे Tattoo कंप्लीट करने में, और फाइनली Tattoo कंप्लीट हो गया था। And she was very happy, उसे उन्हें बहुत अच्छा लगा था Tattoo, बहुत खुश थी वो। आ, उन्होंने मुझे हक भी किया, मुझे सच में बहुत अच्छा लगा जब मेरे क्लाइंट्स खुश होते हैं, वो मुझ पर ट्रस्ट करते हैं, इतने दूर से Tattoo बनवाना आते हैं। तो ये देखो, फिर मैंने थोड़ा शूट कर लिया था रील इंस्टाग्राम के लिए, और फिर हमने कुछ फ़ोटो शूट भी किए थे, आप देख सकते हो कैंडिड <laughs> बहुत अच्छी फ़ोटोज़ आई थी। तो I am really blessed. Thanks for watching guys my vlog. कल मिलते हैं, बाय बाय।